Hello everyone, this is Shivam here and आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं quinoline के बारे में। एंड quinoline हमारे पास heterocyclic का लास्ट टॉपिक है, इसके बाद हमारी पूरी heterocyclic Complete हो जाएगी। अगर मैं बात करूँ अभी तक हमने कौन कौन से कंपाउंड के बारे में पढ़ा है heterocyclic के अंदर, तो सबसे पहले हमारे पास आता है पायरोल, then हमने पढ़ा है फ्यूरैन, फिर हमने पढ़ा है थायोफिन, then हमने पढ़ा है पिरिडिन एंड रिसेंटली हमने Complete किया हमारे इंडोल को। एंड आज की वीडियो में हम Complete करने वाले हैं quinoline के बारे में। एंड quinoline के अंदर अगर हम बात करें तो हम बात करेंगे सबसे पहले इसके बेसिक इंट्रोडक्शन के बारे में कि quinoline के अंदर हमें क्या देखने को मिलता है इसके स्ट्रक्चर के अंदर एंड इसकी रिएक्टिविटी के बारे में हम बात करेंगे, किस टाइप की रिएक्शन शो करेगी हमारे पास quinoline. देखिए हमारे पास बेसिकली दो टाइप की रिएक्शंस होती है जो कि heterocyclic compound शो करते हैं। एक तो हमारे पास है nucleophilic substitution reaction and second हमारे पास है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो हमारे पास quinoline कौन सी रिएक्शन शो करेगी एंड then हम बात करेंगे इसकी कुछ मिसलेनियस रिएक्शन के बारे में जो कि आपको याद करने की है। अगर आपके पास वो रिएजेंट आ जाता है quinoline के सामने तो आप उस टाइम पे क्या शो, क्या प्रोडक्ट फॉर्म करके आओगे उसके बारे में। तो देखिए अगर मैं आपको quinoline के बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में बात करूं तो हमारे पास quinoline जो है वो दो रिंग से मिलके बनता है, दो रिंग के फ्यूजन से मिलके बनता है। एक तो हमारे पास है बेंजीन रिंग एंड दो एक हमारे पास क्या है पिरिडिन रिंग। जैसे कि हमने इंडोल पढ़ा था तो इंडोल के अंदर हमारे पास दो रिंग कौन कौन सी थी, एक तो हमारे पास थी बेंजीन की रिंग और एक हमारे पास थी पायरोल की रिंग। लेकिन quinoline के अंदर हमारे पास क्या होता है, एक बेंजीन की रिंग होती है एंड एक दूसरी हमारे पास पिरिडिन की रिंग देखने को हमें मिलती है। अब देखिए अगर मैं बात करूं इसके बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में तो सबसे पहले हमारे पास सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या आता है हर बार की तरह, इसकी नंबरिंग। तो हम अगर नंबरिंग करेंगे तो कहाँ से नंबरिंग स्टार्ट करते हैं, हेटेरो एटम से। तो नाइट्रोजन को हमें मिलेगा one number, then two three four and हर बार की तरह जैसे कि हम ब्रिज हेड पोजीशन छोड़ के चलेंगे तो इन कार्बन को हम नंबरिंग नहीं करेंगे। Then हमारे पास आता है फाइव सिक्स सेवन एंड एट। तो इस तरीके से हम quinoline के अंदर नंबरिंग करते हैं। अब हमारे पास इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर हमारे पास quinoline जो है वो रिएक्शन शो करे तो दो टाइप की रिएक्शन शो कर सकती है। एक तो हमारे पास है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, एक तो हमारे पास है electrophilic substitution reaction and second हमारे पास क्या है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो हमारे पास कौन सी रिंग, कौन सी रिएक्टिविटी, कौन सी रिएक्शन जो है शो करेगी। तो देखिए इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो करने के लिए हमारे पास रिंग के ऊपर क्या होनी चाहिए, Electron density हाई होनी चाहिए। एंड हमारे पास अब की बार दो रिंग प्रेजेंट है, एक तो हमारे पास प्रेजेंट है बेंजीन की रिंग एंड सेकंड रिंग हमारे पास कौन सी है, सेकंड रिंग हमारे पास है पिरिडिन की रिंग। तो देखिए इन दोनों के अंदर अगर मैं बात करूं इलेक्ट्रोफिलिसिटी की तो हमारे पास बेंजीन की रिंग जो है वो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिच होती है, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंस होती है एंड इसी वजह से हमारे पास बेंजीन के अंदर, quinoline में हमारे पास बेंजीन के अंदर क्या देखने को मिलेगी, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देखने को मिलेगी। ठीक है, अब क्वेश्चन अराइज होता है कि ऐसा क्यों, हमारे पास यहाँ पर तो नाइट्रोजन भी प्रेजेंट है, तो नाइट्रोजन तो क्या आ, को के पास लोन पेयर भी प्रेजेंट है, तो ये ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिच होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है। क्यों?
क्योंकि हमारे पास यहाँ पर जो नाइट्रोजन है वो कैसा है, नाइट्रोजन यहाँ पर हमारे पास एस पी टू हाइब्रिडाइज है एंड ये लोन पेयर जो है वो रेजोनेंस का पार्ट नहीं बनते हैं। ये लोन पेयर क्या है, रेजोनेंस का पार्ट नहीं है एंड इसी वजह से हमारे पास ये नाइट्रोजन एटम क्या है, एक ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होने की वजह से ये नाइट्रोजन एटम इन पाई बॉन्ड की जो Electron density है उसको अपनी तरफ क्या कर लेता है, ग्रैब आउट कर लेता है, जिसकी वजह से ये जो रिंग है वो कैसी बन जाती है हमारे पास, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बन जाती है। एंड इसी वजह से हमारे पास जो बेंजीन है वो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिच होती है एज कंपेयर टू पिरिडीन की रिंग। एंड हमारे पास quinoline के अंदर अगर हमें इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction शो करना है तो हमारे पास बेंजीन की रिंग क्या शो करेगी, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction को शो करेगी। आई थिंक आपको सबको क्लियर हो गया होगा इस चीज़ को लेके। अब बात करते हैं हमारे पास न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction. तो काफ़ी बेसिक सी बात है हमारे पास कि हमारे पास जब बेंजीन की रिंग ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिच है तो ऑब्वियस सी बात है हमारे पास जो पिरिडीन की रिंग है वो क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। एंड इसी वजह से हमारे पास न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction कौन सी रिंग में देखने को मिलेगी, पिरिडीन रिंग के अंदर हमें न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction देखने को मिलेगी। सबको क्लियर हो गई बात। अब हमारे पास नेक्स्ट चीज़ क्या आती है, नेक्स्ट काम हमारे पास ये है कि हमारे पास बेंजीन के अंदर भी कई पोजीशन है एंड पिरिडीन के अंदर भी हमारे पास काफ़ी सारी पोजीशन है। तो इनमें से कौन सी पोजीशन के ऊपर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction होगी एंड कौन सी पोजीशन के ऊपर हमें न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction देखने को मिलेगी। तो चलिए इस चीज़ को लेकर हम बात करते हैं। सबसे पहले अगर हम Resonating स्ट्रक्चर की बात करें, अगर हम quinoline के अंदर Resonating स्ट्रक्चर की बात करें तो इसके अंदर हमारे पास दो रिंग है, एक बेंजीन की रिंग है एंड दूसरी हमारे पास पिरिडीन की रिंग है। तो इसके अंदर हम अगर रेजोनेंस करें तो रेजोनेंस में क्या होगा, सबसे पहले ये पाई बॉन्ड यहाँ पर शिफ्ट होगा, ये पाई बॉन्ड यहाँ पर एंड ये पाई बॉन्ड यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा एंड हमें पहला Resonating स्ट्रक्चर देखने को इस हिसाब से मिल जाएगा। एंड स्ट्रक्चर कैसा होगा हमारे पास, यहाँ पर ये पाई बॉन्ड शिफ्ट हुआ है, ठीक है, यहाँ पर ये पाई बॉन्ड शिफ्ट हुआ है, यहाँ पर ये पाई बॉन्ड शिफ्ट हो गया एंड ये हमारे पास क्या हो गया, पहला Resonating स्ट्रक्चर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद इस पिरिडीन रिंग के अंदर जो पाई बॉन्ड है वो आपस में दोबारा शिफ्ट करेंगे एंड शिफ्ट होने के बाद हमें क्या मिलेगा, एक और Resonating स्ट्रक्चर देखने को मिल जाएगा। एंड ये सारा का सारा किस चीज़ के अंदर आता है, ये सारा का सारा आपके बेसिक इंट्रोडक्शन के अंदर आता है, क्योंकि आपको एटलीस्ट Resonating स्ट्रक्चर बनाना या फिर इनकी पोजीशन के बारे में पता तो आपको होना ही चाहिए कि हम इनके अंदर कैसे करेंगे। उसके बाद हम मैंने आपको क्या बताया था कि पिरिडीन की रिंग के अंदर नाइट्रोजन कैसा होता है, काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होता है एंड नाइट्रोजन इलेक्ट्रोनेगेटिव होने की वजह से क्या करेगा, इस पाई बॉन्ड को अपने पास अट्रैक्ट कर लेगा। ठीक है, क्या करेगा नाइट्रोजन, इस पाई बॉन्ड को क्या करेगा, अपने पास अट्रैक्ट कर लेगा, अपने पास ग्रैब आउट कर लेगा एंड जिसकी वजह से हमारे पास पिरिडीन के अंदर क्या देखने को मिलेगा, पिरिडीन के अंदर हमें इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी देखने को मिल जाएगी। ठीक है, हमें क्या देखने को मिलेगा पिरिडीन के अंदर, सॉरी यहाँ पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज। हमें पिरिडीन के अंदर क्या देखने को मिलेगी, Electron density देखने को, आ, आ, क्या बोलते हैं, पिरिडीन रिंग के अंदर हमें इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी देखने को मिल जाती है। उसके बाद क्या होगा, ये प्लस चार्ज जो है, पॉजिटिव चार्ज जो है, वो रेजोनेंस का पार्ट बन जाएगा एंड इस तरीके से हमें बहुत सारे Resonating स्ट्रक्चर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। एंड इसी वजह से हमें क्या देखने को मिलते हैं, बहुत सारे Resonating स्ट्रक्चर देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पर पाई बॉन्ड एंड यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। सबको समझ में आ गए। यह हमारे पास थे पिरिडीन के, सॉरी quinoline के Resonating स्ट्रक्चर। अब बात करते हैं हम इसके नेक्स्ट चीज़ के बारे में, that is electrophilic substitution reaction, ठीक है। अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction. हमें ये तो पता चल गया कि इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction हमारे पास कहाँ देखने को मिलेगी, बेंजीन के अंदर देखने को मिलेगी। अब बेंजीन के अंदर हमारे पास जो है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction मेनली दो पोजीशन पे देखने को मिलती है, याद कर लो इस चीज़ को अच्छे से। एक तो फिफ्थ पोजीशन के ऊपर एंड एक हमारे पास होती है एट्थ पोजीशन के ऊपर, ठीक है। एक तो हमारे पास कहाँ देखने को मिलेगी electrophilic substitution reaction, fifth position के ऊपर, एंड एक हमें देखने को मिलेगी एट्थ पोजीशन के अंदर। एंड अगर हम हम इन दोनों के अंदर कंपेयर करें तो फिफ्थ पोजीशन के ऊपर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction ज़्यादा फेवरेबल होती है as compare to eighth position, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास जो फिफ्थ पोजीशन है, यहाँ पर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction होना ज़्यादा फेवर करता है as compare to eighth position. And इसका रीज़न क्या है, इसका रीज़न यहाँ पर ये है कि हमारे पास जो एट्थ पोजीशन है वो ज़्यादा करीब होती है किसके, नाइट्रोजन के। एंड नाइट्रोजन हमारे पास क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है क्योंकि ये एस पी टू हाइब्रिडाइज है, इलेक्ट्रॉन सॉरी इलेक्ट्रोनेगेटिव है क्योंकि ये एस पी टू हाइब्रिडाइज है। तो ये इस पास जितनी ज़्यादा पास पोजीशन होगी नाइट्रोजन के, वहाँ से वो इलेक्ट्रॉन उतनी ही ज़्यादा अट्रैक्ट करेगा। एंड इस वजह से हमारे पास क्या होता है, एट्थ पोजीशन थोड़ी सी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होती है as compare to fifth position. And हमारे पास इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction quinoline के अंदर बेंजीन की फिफ्थ पोजीशन के ऊपर ज़्यादा फेवरेबल होता है as compare to eighth position. And दूसरी हमारे पास इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अगर आप quinoline के अंदर अगर आप quinoline के अंदर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction करवा रहे हो तो आपको यहाँ पर दो प्रोडक्ट देखने को मिलेंगे। एक हमें देखने को मिलेगा मेजर प्रोडक्ट एंड एक हमें देखने को मिलेगा माइनर प्रोडक्ट। यानी कि कहने का मतलब क्या है, हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल जो है वो फिफ्थ पोजीशन के ऊपर भी जाकर अटैक करेगा एंड एट्थ पोजीशन के ऊपर जाकर भी अटैक करेगा। तो हमारे पास क्वेश्चन है यहाँ पे, मैंने दो क्वेश्चन लिखे हुए हैं सिंपल से कि हमारे पास quinoline गिवन है, उसके सामने क्या गिवन है, H N O three in presence of H two S O four, that is एक नाइट्रेटिंग रिएजेंट हमें गिवन है। तो हमें क्या बनाना है, प्रोडक्ट बताना क्या बनेगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारे पास अगर quinoline गिवन है और वहां पर हम इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction करवा रहे हैं तो हमें दो प्रोडक्ट देखने को मिलेंगे, एक तो मिलेगा मेजर प्रोडक्ट एंड एक हमें मिलेगा माइनर प्रोडक्ट। तो पहले क्या करना है आपको, सिर्फ और सिर्फ quinoline बना लो क्योंकि इसके अंदर कोई चेंज, स्ट्रक्चरल चेंज तो होने नहीं वाला, रिंग तो हमारे पास ऐसी की ऐसी इंटैक्ट रहनी है। अब बात करते हैं मेजर और माइनर प्रोडक्ट की हमारे पास। तो एक बार हमें कहाँ पर देखने को मिलेगा नाइट्रो ग्रुप, फिफ्थ पोजीशन के ऊपर, एंड एक बार हमें कहाँ देखने को मिलेगा एट्थ पोजीशन के ऊपर। एंड मैंने आपको क्या बताया कि फिफ्थ पोजीशन के ऊपर ज़्यादा फेवरेबल होती है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, तो ये हमें क्या देखने को मिलेगा, मेजर प्रोडक्ट देखने को मिलेगा। एंड एट्थ पोजीशन के ऊपर थोड़ा सा लेस फेवरेबल होती है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। क्यों? क्योंकि एट्थ पोजीशन जो है वो नाइट्रोजन के ज़्यादा करीब है एंड नाइट्रोजन क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, जिसकी वजह से वो इस Electron density को अपनी तरफ ग्रैब आउट कर लेता है। एंड एट्थ पोजीशन थोड़ी सी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होती है as compare to fifth position. सबको समझ में आ गया। अब बात करते हैं कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड जब हमने प्रोवाइड किया इस quinoline को, तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पर हमारे पास क्या होगा, अब की बार भी दो प्रोडक्ट देखने को मिलेंगे। अब की बार भी हमें यहाँ पर दो प्रोडक्ट ही देखने को मिलेंगे, एक होगा मेजर और एक होगा माइनर। लेकिन जैसा कि हमने पिरिडिन के अंदर किया था और जैसा कि हमने पायरोल, अ, इंडोल के अंदर किया था, पिरिडिन एंड इंडोल के अंदर जैसा कि हमने किया था, अगर कहीं पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, अगर हमारे पास किसी केस में हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है तो वहाँ पर जो माइनर प्रोडक्ट बनता है हमारा वो कैसा बन जाएगा, मेजर प्रोडक्ट बन जाएगा। जो हमारा अभी तक माइनर प्रोडक्ट बन रहा था वो मेजर बन जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सल्फर के पास क्या प्रेजेंट है, हाइड्रोजन प्रेजेंट है। इस सल्फर, इस, इस ग्रुप में क्या प्रेजेंट है, हाइड्रोजन प्रेजेंट है। एंड ये हाइड्रोजन क्या कर सकता है, नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर सकता है। एंड इसी वजह से हमारे पास अब की बार एट्थ पोजीशन के ऊपर सल्फोनेशन जो प्रोडक्ट हमें मिलेगा होकर वो क्या होगा, मेजर प्रोडक्ट बन जाएगा। एंड जो फिफ्थ पोजीशन के ऊपर हमारे पास सल्फोनेशन हो रही है ये हमें कैसा मिलेगा, ये हमें एज अ माइनर प्रोडक्ट देखने को मिलेगा। एंड रीजन क्या है इसका, रीजन हमारे पास है यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, जिसके बारे में हमने इंडोल के अंदर भी काफ़ी सारी बात की थी, क्योंकि इसके अंदर भी हमें सेम से केस देखने को मिल रहे थे। आप सबको समझ में आ गया होगा। ये हमारे पास थी बात इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की। अब हम बात करते हैं न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के बारे में। ठीक है, एंड न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हमें कहाँ देखने को मिलेगी, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हमें पिरिडिन के अंदर देखने को मिलेगी, क्योंकि पिरिडिन में जो नाइट्रोजन है वो काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। एंड इलेक्ट्रोनेगेटिव होने के कारण क्या करेगा वो, इस रिंग को इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बना देता है एंड फेवर कर देता है इस रिंग को फॉर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। सबको समझ में आ रहा है। अब देखिए हमारे पास पिरिडिन के अंदर तीन पोजीशन है, हमारे पास इस पिरिडिन के अंदर तीन पोजीशन है। सेकंड पोजीशन के ऊपर भी जा सकता है न्यूक्लियोफाइल हमारा, थर्ड पोजीशन के ऊपर भी अटैक कर सकता है एंड फोर्थ पोजीशन के ऊपर भी अटैक कर सकता है। तो देखिए अगर मेरे पास सेकंड पोजीशन के ऊपर जाकर मेरा न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा तो मुझे क्या देखने को मिलेगा, अगर मेरे पास सेकंड पोजीशन के ऊपर न्यूक्लियोफाइल जाके अटैक करेगा तो क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल लग जाएगा एंड यहाँ पर नाइट्रोजन के ऊपर क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज। सबको समझ में आ रहा है कैसा हुआ, यहाँ पर क्या हुआ, मेरे पास न्यूक्लियोफाइल आया है, न्यूक्लियोफाइल ने जाके सेकंड पोजीशन के ऊपर अटैक किया है एंड ये नेगेटिव, ये पाई बॉन्ड कहाँ पे शिफ्ट हो गया, Electron density लेके नाइट्रोजन के ऊपर शिफ्ट हो गया है एंड मुझे ये वाला स्ट्रक्चर देखने को मिल जाएगा। अगर मैं थर्ड पोजीशन की बात करूँ तो थर्ड पोजीशन मुझे क्या देखने को मिलेगा, थर्ड पोजीशन के ऊपर अगर मेरा न्यूक्लियोफाइल जाके अटैक करता है तो थर्ड पोजीशन के केस में मुझे यहाँ पर नेगेटिव चार्ज यहाँ पर देखने को मिलेगा एंड न्यूक्लियोफाइल मेरा यहाँ पर जाकर अटैच हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास अब की बार नाइट्रोजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज नहीं आया है। एंड अगर मैं बात करता हूँ अब की बार फोर्थ पोजीशन के ऊपर, तो फोर्थ पोजीशन के ऊपर क्या होगा हमारे पास, जब फोर्थ पोजीशन के ऊपर जाकर मेरा न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा तो यहाँ पर मुझे क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पर मेरे को देखने को मिलेगा न्यूक्लियोफाइल, यहाँ पर क्या आ जाएगा नेगेटिव चार्ज। अब ये नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में जाकर नाइट्रोजन के ऊपर क्या ले आएगा, अब की बार ये नाइट्रोजन के ऊपर जाकर हमारे पास इस तरीके से नेगेटिव चार्ज ले आएगा। यहाँ पर हमारे पास क्या आया, यहाँ पर हमारे पास रेजोनेंस जब हो गया, यहाँ पर हमारे पास बेंजीन की रिंग तो है ही, ठीक है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर नाइट्रोजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज देखने को मिल जाएगा। अब यानी कि हमें ये बात समझ में आ गई कि थर्ड पोजीशन बिल्कुल भी फेवरेबल नहीं है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के लिए, क्योंकि इस केस में हमारे पास नाइट्रोजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज नहीं आ रहा है। तो हमारे पास अब दो पोजीशन बच गई, कौन कौन सी, एक तो हमारे पास बच गई सेकंड पोजीशन एंड एक हमारे पास बच गई फोर्थ पोजीशन। तो अगर इन दोनों के अंदर बात करें कि इन दोनों के अंदर अगर हमारे हमें न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करवानी है तो कहाँ पर ज़्यादा फेवरेबल होगी, तो यहाँ पर देखिए हमारे पास सेकंड पोजीशन के ऊपर, हमारे पास सेकंड पोजीशन के ऊपर ज़्यादा फेवरेबल है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है। रीज़न क्या है अब इसका, तो रीज़न ये है हमारे पास कि हमारे पास जो सेकंड पोजीशन है वो ज़्यादा क्लोज है नाइट्रोजन के, एंड नाइट्रोजन कैसा है, नाइट्रोजन हमारे पास एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, जिसकी वजह से होगा क्या, जिसकी वजह से होगा ये कि हमारे पास Electron density जो है वो सेकंड पोजीशन के ऊपर ज़्यादा कम होगी as compare to fourth position. हमें क्या करवाना है, न्यूक्लियोफाइल का अटैक करवाना है ना। न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, न्यूक्लियस लविंग। तो हमारे पास दो पोजीशन के ऊपर न्यूक्लियोफिलिक अटैक ज़्यादा फेवरेबल हो रहा है, एक तो सेकंड पोजीशन के ऊपर एंड एक हमारे पास फोर्थ पोजीशन के ऊपर। जब हमने न्यूक्लियोफाइल का अटैक करवा के देखा तो देखिए मेरे पास सेकंड पोजीशन जो है वो नाइट्रोजन के ज़्यादा क्लोज है, जिसकी वजह से क्या होगा, नाइट्रोजन ज़्यादा अच्छे से ज़्यादा ज़्यादा पावर लगा के सेकंड पोजीशन से के पास जो इलेक्ट्रॉन है उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पा रहा है, यानी कि सेकंड पोजीशन जो है वो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है as compare to fourth position. And इसी रीजन से हमारे पास अगर हमें न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करवानी है quinoline के अंदर तो कहां पर सबसे ज़्यादा फेवरेबल होती है, सेकंड पोजीशन के ऊपर। देन कहां पे फेवरेबल होगी, फोर्थ पोजीशन के ऊपर। एंड लीस्ट फेवरेबल हमारे पास क्या है, लीस्ट फेवरेबल हमारे पास है थर्ड पोजीशन। तो ये था हमारे पास न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के बारे में कि हमारे पास quinoline के अंदर किस पोजीशन के ऊपर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हमें देखने को मिलती है। सबको क्लियर हो गया। अब बात करते हैं इसके कुछ क्वेश्चन को लेके कि अगर हमें न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करवानी है तो क्या होगा। हमारे पास एक क्वेश्चन है कि हमें क्या गिवन है, quinoline गिवन है। हमें यहाँ पे क्या गिवन है, quinoline गिवन है, ठीक है। अब हमें क्या गिवन है, quinoline के सामने एक बार N A N H two given है, एक जगह C four H nine L I given है, और एक जगह क्या गिवन है, एक जगह हमारे पास पोटेशियम हाइड्रोक्साइड गिवन है, ठीक है। अब हमारे पास इंपॉर्टेंट काम क्या था, इंपॉर्टेंट काम आपके पास ये है, यहाँ पर सबसे पहले आपको ये जानना है कि ये मेरे पास बेस की तरह एक्ट करेगा या फिर ये एज अ न्यूक्लियो न्यूक्लियोफाइल एक्ट करेगा। सेम यहाँ पर केस है, बेस की तरह एक्ट करेगा या फिर न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करेगा, बेस की तरह एक्ट करेगा या फिर न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करेगा। तो यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है न्यूक्लियोफिलिसिटी वर्सेस बेसिसिटी, जिसके बारे में हम बहुत जल्द बात करेंगे किसी एक वीडियो में, जहां पर मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा कि हाँ, कब मेरे पास कोई भी चीज़, कोई भी एनायन जो है न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करेगा एंड कब वो एज अ बेस की तरह एक्ट करेगा। तो देखिए हमारे पास यहाँ पर जो है हर जगह मुझे पता है quinoline के अंदर दो रिंग प्रेजेंट होती है, एक बेंजीन की रिंग है और दूसरी मेरे पास पिरिडिन की रिंग है। एंड मेरे पास अगर मुझे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करवानी है तो पिरिडिन मेरे पास न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जाती है रेदर देन बेंजीन, ठीक है। अब ये मेरे पास जो रिएजेंट मैंने आपको गिवन है ये बेस की तरह एक्ट नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि मेरे पास पिरिडिन की जो रिंग है वो फेवरेबल होती है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के लिए। तो हर जगह मुझे क्या देखने को मिलेगा, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन ही देखने को मिलेगी। ये कहीं पर भी बेस की तरह एक्ट नहीं करेंगे। बेस की तरह अगर इन्हें एक्ट करना होता तो किन के केस में करते, ये पायरोल, फ्यूरैन एंड थायोफिन के केस में बेस की तरह एक्ट करते हैं, क्योंकि वहां पर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं होती है। मैं बहुत बार समझा चुका हूं आपको, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो playlist में जाके चेकआउट कर लीजिएगा एंड उस playlist का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। अब देखिए मेरे पास अब क्वेश्चन अराइज ये था पहला तो कि क्या ये बेस की तरह एक्ट करेंगे या फिर न्यूक्लियोफाइल की तरह। हमने हर जगह देख लिया कि ये किसकी तरह एक्ट करेंगे, न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करेंगे रेदर देन बेस। दूसरा क्वेश्चन मेरे पास था कि मेरे पास दो रिंग प्रेजेंट है, एक बेंजीन की और एक पिरिडीन की, तो कौन सी रिंग के ऊपर जाके न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करेंगे? हमने देख लिया उसका आंसर कि पिरिडीन के ऊपर, क्योंकि पिरिडीन की रिंग जो है ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होती है एज कंपेयर टू बेंजीन। अब मेरे पास क्वेश्चन क्या है, अब मेरे पास क्वेश्चन नेक्स्ट ये है कि मेरे पास पिरिडीन के अंदर सेकंड पोजिशन भी अवेलेबल है, थर्ड पोजीशन भी अवेलेबल है एंड फोर्थ पोजीशन भी अवेलेबल है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के लिए। तो ये कौन सी पोजीशन के ऊपर जाके अटैक करेंगे? एंड हमें, हमने अभी अभी पढ़ा था, मैंने जस्ट आपको बताया कि अगर मुझे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करवानी है quinoline के अंदर तो मेरे पास सबसे ज़्यादा फेवरेबल कौन सी पोजीशन होती है, सेकंड, देन कौन सी होती है मेरे पास फोर्थ, एंड सबसे लीस्ट फेवरेबल कौन सी पोजीशन है, थर्ड पोजीशन मेरे पास लीस्ट फेवरेबल है फॉर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो उसी के बेस के ऊपर मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पर हर जगह सेकंड पोजीशन के ऊपर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करवा दिया in case of quinoline. And अगर जब मैंने यहाँ पर N A N H two के साथ रिएक्ट करवाया तो सेकंड पोजीशन के ऊपर क्या आ जाएगा, एन एच टू ग्रुप लग जाएगा। अगर मैंने C four H nine L I के साथ ट्रीट करवाया तो यहाँ पर क्या लग जाएगा, सी फोर एच नाइन लग जाएगा। और अगर मैंने यहाँ पे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ ट्रीट करवाया तो यहाँ पर क्या जाके लग जाएगा, हाइड्रोक्सी ग्रुप जाकर लग जाएगा। आई होप आपको सबको समझ में आ गया होगा कि quinoline के ऊपर कैसे क्वेश्चन आते हैं, कैसे अटेम्प्ट करना हो, होता है, इसकी Electron density के बारे में, कौन सी रिंग इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जाएगी एंड कौन सी रिंग हमारे पास न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जाएगी। एंड अगर मेरे पास इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जा रही है तो बेंजीन में मेरे पास फिफ्थ पोजीशन ज़्यादा फेवरेबल होती है as compare to eighth position, ये बात हमने देख ली है। लेकिन अगर किसी भी केस में हमारे पास बेन, हाइड्रोजन बॉन्डिंग अवेलेबल हो रही होगी तो मेरे पास उस केस में एट्थ पोजीशन ज़्यादा फेवरेबल हो जाती है फिफ्थ पोजीशन के कंपेयर में in case of electrophilic substitution reaction. And अगर हमें न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जाना है तो वहां पर हमारे पास कौन सी रिंग ज़्यादा फेवरेबल होती है, पिरिडिन की रिंग। एंड पिरिडिन की रिंग में कौन सी क्या ऑर्डर रहता है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के लिए, second, then fourth and then third. तो ये था कंप्लीटली quinoline के बारे में। अब बात कर लेते हैं हम इसके कुछ मिसलेनियस रिएक्शन के बारे में।
ठीक है, मिसलेनियस रिएक्शन से क्या मतलब है? मिसलेनियस रिएक्शन से मतलब है जिनका प्रोडक्ट आपको याद करना पड़ेगा अगर आपके सामने दे दिया होगा तो। ठीक है, तो जैसा कि हमने इंडोल के केस में भी किया था ये सारी की सारी चीज़ें कि इंडोल के केस में जब हमने ऑक्सीडेशन किया था के एम एन ओ फोर की प्रेजेंस में, तो हमें क्या देखने को मिल रहा था, वहां पर हमें एल्डिहाइड देखने को मिल रहा था और एक हमें अमाइड देखने को मिल रहा था। लेकिन इन केस ऑफ quinoline अगर मैं ऑक्सीडेशन करवाता हूँ तो मुझे क्या देखने को मिलेगा, मुझे यहाँ पर इन केस ऑफ quinoline यहाँ पर देखने को मिलेगा कार्बोक्सिलिक एसिड। दोनों जगह बेंजीन की रिंग के ऊपर क्या देखने को मिलेगा मुझे, दो कार्बोक्सिलिक एसिड के मॉलिक्यूल देखने को मिल जाएंगे। यानी कि ये पूरी की पूरी रिंग क्या हो जाएगी, मेरे को ऑक्सीडाइज करके दे देगा कौन सा, के एम एन फोर रिएजेंट। ठीक है, अब मान लो मैंने यहाँ पे डेल्टा प्रोवाइड कर दिया, खुदा ना खास्ता आपके एग्जामिनर ने आपके एग्जाम में इससे फर्दर एक स्टेप दे दिया दैट इज डेल्टा. तो अब क्या करोगे आप, अब हमें पता है, इतना सबको पता है कि डेल्टा क्या करता है, डेल्टा हमें डीकार्बोक्सिलेशन करके देता है। डेल्टा हमें क्या करके देगा, डेल्टा का मतलब है कि वहां पर डीकार्बोक्सिलेशन होगी अगर मेरे पास कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप प्रेजेंट होगा तो। लेकिन मेरे पास एक डीकार्बोक्सिलेशन के लिए यहाँ पर, सॉरी, यहाँ पर मेरे पास क्या है, नाइट्रोजन की रिंग आएगी, यहाँ पे नाइट्रोजन है। ठीक है, यानी कि मेरे पास क्या हुआ, के एम एन ओ फोर ने इस बेंजीन रिंग को ऑक्सीडाइज कर दिया। सॉरी मेरी मिस्टेक थी ये, मैंने गलत बता दिया शुरू में। क्या हुआ मेरे पास, के एम एन ओ फोर ने बेंजीन की रिंग को ऑक्सीडाइज कर दिया, पिरीडिन की रिंग ऐसी की ऐसी इंटैक्ट रही। ठीक है, अब देखिए मेरे पास डेल्टा मैंने प्रोवाइड कर दिया, तो डेल्टा क्या करता है, डीकार्बोक्सिलेशन करता है। तो अब मैं कौन सा कार्बोक्सिलिक एसिड डीकार्बो हटाऊं, ये भी है मेरे पास गिवन और ये भी मेरे पास है। तो याद कर लो इस चीज को कि अगर मेरे पास पिरिडिन की रिंग है, डाई कार्बोक्सिलिक एसिड डेरिवेटिव प्रेजेंट है उसका, मैंने अगर वहां पे डीकार्बोक्सिलेशन करवानी है तो मेरे पास जो सेकंड जो कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है ये डीकार्बोक्सिलेट होगा हमेशा, और मुझे क्या देखने को मिलेगा, मुझे यहाँ पर ये मॉलिक्यूल देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर मेरे पास ये प्रोडक्ट बन के आएगा। एंड इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं निकोटिनिक एसिड। इसे हम क्या कहते हैं, निकोटिनिक एसिड। याद कर लो इस चीज़ को, बहुत एक दो बार पूछा हुआ है ये प्रीवियस ईयर के अंदर हमारे पास कि ऑक्सीडेशन करवा रखा है हमने के एम एन ओ फोर के थ्रू quinoline की रिंग का, एंड क्या बनेगा हमें, क्योंकि nucleophilic substitution reaction and electrophilic substitution reaction ये सबको पता होता है। तो एग्जामिनर चाहता है कि कुछ ना कुछ नया पूछूं मैं जो बच्चों को याद करना पड़े, इंस्टेड ऑफ कि वो सम, उन्होंने समझ रखा हो। तो हमें क्या देखने को मिलता है, जब हम quinoline का ऑक्सीडेशन करते हैं के एम एन ओ फोर के थ्रू तो हमें डाई कार्बोक्सिलिक एसिड देखने को मिलता है, हमारी जो बेंजीन की रिंग है वो ऑक्सीडाइज हो जाती है। एंड मैंने इसमें एक नया स्टेप ऐड कर दिया क्योंकि ये स्टेप कभी भी पूछा जा सकता है किसी भी साल में, क्या कि पिरिडिन की रिंग के ऊपर अगर दो कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप लगे हुए हैं, मैंने वहां पर डीकार्बोक्सिलेशन करवानी है तो मुझे क्या देखने को मिलेगा, निकोटिनिक एसिड देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मेरे पास जो सेकंड कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है वो सी ओ टू के फॉर्म में लीव आउट करेगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Next question sorry next reaction की कह लीजिए कि हमारे पास क्या है, पिरिडिन की रिंग है, मैंने एक बार क्या प्रोवाइड किया है, tin in presence of H C L, और एक बार मैंने क्या प्रोवाइड किया है, एक बार मैंने प्रोवाइड किया है H two in presence of palladium. ये हमने इंडोल के अंदर भी देखा था एंड हमने क्या बताया था कि जो हमारे पास tin in presence of H C L है ये क्या है, वीक रिड्यूसिंग एजेंट है, ये हमारे पास क्या है, वीक रिड्यूसिंग एजेंट है, जबकि H two in presence of palladium क्या है मेरे पास, स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है। तो मेरे पास क्या होगा, मेरे पास जब मैं tin in presence of H C L के साथ ट्रीट करूंगा तो मेरे पास ये रिएजेंट सिर्फ और सिर्फ एक रिंग को ही रिड्यूस करेगा। और रिड्यूस कैसे करता है ये, वाया हाइड्रोजिनेशन, ठीक है। ये हाइड्रोजिनेशन प्रोवाइड करके इस, अ, इन, अ, पिरिडिन की रिंग को क्या कर देगा, रिड्यूस कर देगा, ठीक है। लेकिन जब मैंने H two in presence of palladium provide किया तो उस केस में मुझे क्या देखने को मिलेगा, उस केस में ये दोनों ही रिंग को, चाहे वो पिरिडिन की रिंग हो चाहे वो बेंजीन की रिंग हो, दोनों को ही क्या कर के दे रहा है मुझे, रिड्यूस करके दे रहा है। तो इस तरीके से हमें रिडक्शन देखना है, आपको सिर्फ रिएजेंट याद करना है, tin in presence of H C L और एक जगह मेरे पास क्या है, H two in presence of palladium. अब हम बात करते हैं नेक्स्ट और आखिरी मिसलेनियस रिएक्शन की, दैट इज ओजोनोलिसिस। अगर मैंने quinoline का ओजोनोलिसिस करवाया एंड उसके बाद मैंने उसको H two in presence of nickel के साथ ट्रीट कर दिया तो मुझे क्या देखने को मिलता है, मुझे वहां पर अब की बार पिरिडिन ही देखने को मिलेगा। जैसे कि हमने के एम एन ओ फोर के साथ ऑक्सीडेशन करवाया था तो पिरिडिन देखने को मिला था एंड क्या देखने को मिला था हमें, बेंजीन जो है वो ऑक्सीडाइज होके क्या बन गया था, कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो गया था। लेकिन अब की बार यहाँ पर क्या होगा, अब की बार हमने ozonolysis in presence of H two in presence of nickel जब हमने ट्रीट किया तो हमें यहाँ पर डाई एल्डिहाइड डेरिवेटिव देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर फर्क क्या हो गया, ओजोनोलिसिस के अंदर तो हमें डाई एल्डिहाइडिक ग्रुप देखने को मिला था, वहीं हमारे पास अगर हमने के एम एन ओ फोर के थ्रू ऑक्सीडेशन की थी तो वहां पर हमें डाई कार्बोक्सिलिक एसिड देखने को मिला था। तो ये था हमारा quinoline के बारे में, हमने quinoline के बारे में सारी बातें कर ली हैं, सारा डिटेल डिस्कशन कर लिया है, कौन सी रिएक्शन शो करेगा, कौन सी पोजीशन के ऊपर रिएक्शन शो करेगा, कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट quinoline की जो मिसलेनियस रिएक्शन है उस चीज़ को लेके हमने सारा कुछ कवर कर लिया है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी एंड वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। एंड अगर आपको कोई भी डाउट हो इस चीज़ को लेके तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, या फिर आप मुझे instagram आईडी पर मेरी मैसेज ड्रॉप आउट कर सकते हो। जो मेरी instagram आईडी है वो है sshivam898। यहाँ पर जाकर आप मुझसे अपने किसी भी टाइप की क्वेरी को सॉल्व आउट करवा सकते हो। कुछ भी क्वेश्चन आपको आपके मन में है, जहन में है तो आप पूछ सकते हो, हम दोनों मिलकर उसको कंप्लीटली सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे। So thank you very much, have a good day.